नमस्कार दोस्तों, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। पिछले चार दिन से हरियाणा की खाकी यानी कि हरियाणा पुलिस, हरियाणा पुलिस के अंदर जिस प्रकार का माहौल चल रहा है वो कुछ अलग ही प्रकार का बना हुआ है। आपने एक वीडियो हमारा पहले भी देखा होगा और तमाम सोशल मीडिया पर आप देख रहे होंगे। हरियाणा पुलिस की जवान, जो हरियाणा पुलिस में कार्यरत महिला जवान है, महिला पुलिसकर्मी, उनका सोशल मीडिया पर वायरल एक चार पन्ने का एक शिकायती पत्र या अनुरोध पत्र, उसमें आरोप लगना पुलिस अधीक्षक पर, थानेदार पर, SHO पर, महिला SHO और महिला DSP पर। उसके बाद में सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद में उसकी जांच चलना, उसके अंदर investigation शुरू होना और investigation जाना एक महिला पुलिस अधीक्षक के पास। मुख्यमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष के साथ साथ पहलवान और जुलाना के विधायक विनेश फोगाट का उसके अंदर बयान आना और उसके बाद में फिर महिला आयोग और तमाम सरकार की तंत्र का उसके अंदर उतरना। सारी बात का जिक्र आपसे इसलिए कर रहा हूं कि हरियाणा के अंदर बांगर का विशेष क्षेत्र है। हमारे एक दर्शक एक प्रतिक्रिया कर रहे थे, तो हम बांगर क्षेत्र के SP नहीं बता रहे, हम बांगर क्षेत्र के अंदर एक जिला और उसके पुलिस कप्तान, बांगर क्षेत्र के एक जिले के एक पुलिस कप्तान, आरोप लगता है उन पर कि महिला पुलिसकर्मी जो सोशल मीडिया पर जो वायरल हुआ अनुरोध और शिकायती पत्र, महिला पुलिसकर्मी कहती हैं कि उनको बुलाया जाता है, महिला SHO उनको लेकर के जाती हैं। आप इस वीडियो में जाकर के देखें तो हमने इसमें आपको सब कुछ बताया था। इससे आगे जो चलता है इस वीडियो के अंदर, जो मैंने आपको बताया कि महिलाओं की, महिला पुलिसकर्मियों की शिकायत और शिकायत के बाद में जिस प्रकार का हरियाणा के अंदर माहौल बनना और हरियाणा सरकार, क्योंकि अब नई नई सरकार बनी है, सरकार की तरफ लोगों की नज़र जाना। अगर मैं ये कह दूं कि वाकया षड्यंत्र है, साजिश है और या फिर कोई मनगढ़ंत कहानी है या फिर ये हादसा है और हकीकत है, ये जो कुछ भी है इस पत्र और शिकायती पत्र, अनुरोध पत्र, इसके पीछे जो कुछ भी राज हैं वो बहुत कुछ कहते हैं और बहुत बड़ा इशारा करते हैं। इस शिकायती पत्र के अंदर पुलिस कप्तान के साथ साथ महिला SHO और महिला DSP और उसके बाद में उन पर हनी ट्रैप जैसे गैंग चलाने के आरोप लगना खाकी को कहीं ना कहीं निशाने पर लेता है। इस पत्र के वायरल होने के बाद में हरियाणा पुलिस के महानिदेशक शत्रुजीत कपूर ने इसकी investigation दी, जो जांच करने के लिए दिया, वो फतेहाबाद की पुलिस अधीक्षक आस्था मोदी को दिया गया।
आज आस्था मोदी हमें बता रही थी, टेलीफोनिक उनसे बातचीत हो रही थी तो बता रही थी कि 19 लोगों के उसमें बयान लिए गए हैं। ये बात सही है कि जो पत्र वायरल हुआ, जो शिकायती पत्र है, जो अनुरोध पत्र है, क्योंकि पीड़िताओं, जो पीड़िताएँ हैं अगर, तो उन्होंने उसको अनुरोध लिखा है। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी के लिए बड़ा भाई कहा है, खुद को छोटी बहन कहा है और कहा है क्योंकि शिकायतें तो पुलिस के जंजाल में फंस जाती हैं। मैंने आपको अपने इस वीडियो में बताया था पहले वाले में कि ये जो पत्र है खाली केवल महिला पुलिसकर्मियों के साथ और पुलिस कप्तान की सारी वही बात नहीं, इसके साथ साथ एक बड़ी बात आती थी जो मैंने आपको बताया था कि पुलिसिंग के अंदर आखिर किस प्रकार से शिकायतों पर investigation होती है, कार्रवाई होती है, शिकायत पर शिकायत और शिकायत पर फिर जांच कमेटी, फिर जांच कमेटी, फिर जांच कमेटी और जांच ही जांच में आदमी घूम जाता है। और दूसरा हनी ट्रैप गैंग, उस शिकायत के दो, यानी कि एक तो महिला पुलिसकर्मियों का पुलिस कप्तान पर आरोप, पुलिस कप्तान पर आरोप के साथ साथ दो महिला पुलिस अधिकारियों, एक SHO और DSP, उनकी मिलीभगत, और उसके बाद में महिला SHO पर हनी ट्रैप गैंग चलाने का आरोप लगाना और उसके बाद में बताना कि पुलिस तंत्र के अंदर शिकायतों पर investigation जांच कैसे होती है। जो फतेहाबाद की पुलिस अधीक्षक हैं आस्था मोदी जी, उन्होंने बताया कि 19 महिला पुलिस कर्मचारियों के बयान कलमबद्ध किए गए हैं, 19 महिला पुलिस कर्मचारियों के बयान लिए गए हैं और उन बयानों के अंदर जो कहा है, जो भी कहा है, उन सब बयानों को जिस प्रकार से उन्होंने बयान दिए वैसे ही दर्ज कर लिए गए। अब इसके अंदर सबसे बड़ा पेच ये आता है दोस्तों कि दैनिक जागरण के अंदर एक आज समाचार में पढ़ रहा था, छपा था कि जिसमें लिखा हुआ है उस समाचार के अंदर कि जो आरोपी पुलिस अधीक्षक हैं और जो आरोपी बनाई गई हैं महिला पुलिस अधिकारी, उन पर आरोप लगा रही हैं शिकायतकर्ता एक और पत्र वायरल करके। इस सारे मामले की विशेष बात यह है कि शिकायतकर्ता सामने नहीं आ रही हैं अभी, और शिकायतकर्ता आरोप फिर लगा रही हैं एक और पत्र वायरल करके और उसके अंदर कह रही हैं कि पुलिस कप्तान और दोनों जो महिला पुलिस अधिकारी हैं SHO DSP, वो उन पर दबाव बना रही हैं। कहा जा रहा है कि उनको पैसे का भी लालच दिया जा रहा है और उनको और भी तरह कई प्रकार के प्रलोभन दिए जा रहे हैं, गलती और माफ़ी की बात भी कही जा रही है। इसके साथ साथ ही जो पीड़ित पुलिसकर्मी हैं, जिनके कहीं भी अभी तक कोई ना बयान हुए, ना कहीं वो सामने आ रही हैं, उन्होंने ये भी कहा है कि अगर पुलिस अधीक्षक और SHO और DSP को ट्रांसफ़र कर दिया जाए तो फिर वो सामने आ सकती हैं। इसकी पूरी जांच हो। जो इसकी investigation कर रही हैं आस्था मोदी, मैंने आपको बताया हमारी बात उनसे हुई थी, तो टेलीफोनिक बता रही थी कि जिन महिला पुलिसकर्मियों, क्योंकि स्पेसिफाई किसी के नाम जो है हस्ताक्षर नहीं है उन पत्रों पर, ना किसी का बेल्ट नंबर है, ना किसी की पूरी और आइडेंटिफिकेशन है, सिर्फ नाम लिखे हैं।
आस्था मोदी बता रही थी कि जो उसके अंदर नाम है, पहले हमने उन नामों के बारे में इन्वेस्टिगेट किया है, उनके बयान कलमबद्ध किए, लेकिन कोई ऐसी बात अभी तक उसमें जो है शिकायत वाली सामने नहीं आई है। लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने कहा ना तो हम किसी को क्लीन चिट दे रहे हैं, ना इसे हम कहीं अभी जस्टिफाई कर रहे हैं किसी बात को भी, क्योंकि कई स्थानों पर यह भी चला कि क्या इसके पीछे किसी प्रकार का षड्यंत्र है या साजिश है। तो जो जांच अधिकारी है वाकई हुआ भी यही करता है कि जब तक investigation पूरी ना हो जाए तब तक कहा नहीं जा सकता कि ये षड्यंत्र है या साजिश है। लेकिन जिस प्रकार का सारा मामला दोस्तों चल रहा है, जिस प्रकार की सारी बात सामने आ रही है और जैसा सोशल मीडिया पर चल रहा है, जैसी अखबारों की सुर्खियां बन रही हैं, सोशल मीडिया वेबसाइट्स पर जो ब्रांडेड बड़े अखबारों के जो हैं, चाहे दैनिक भास्कर का है, दैनिक जागरण का है, अमर उजाला, बड़े जो संस्थान के जो वेबसाइट हैं वो भी जो चला रहे हैं, वो सब तो चिंताजनक तो ज़रूर हैं। उससे ये तो आप ज़रूर मान लें कि पुलिसिंग पर सवालिया निशान ज़रूर लग रहा है। और जब पुलिस व्यवस्था पर, कानून व्यवस्था पर, सरकारी तंत्र पर अगर प्रश्न चिन्ह लगता है, सवालिया निशान आता है, तो फिर कानून व्यवस्था और इसके साथ साथ जो सामाजिक ताना बाना है वो कहीं कमज़ोर हुआ करता है। क्योंकि रिश्ते कभी किसी प्रकार के भी हैं, चाहे वो कर्मचारी वाला रिश्ता है, चाहे अधिकारी और मातहत कर्मचारी का रिश्ता है, सब विश्वास का हुआ करता है। और जब इस प्रकार की चिट्ठियां अगर वायरल होती हैं, जब इस प्रकार के सोशल मीडिया पर चलता है, तो फिर उसका संदेश जो है वो दुष्परिणाम वाला हुआ करता है। अब इस मामले के अंदर जो महिला आयोग है, women commission ने, हरियाणा women commission की जो चेयरपर्सन है रेणु भाटिया, उन्होंने तलब किया है जो आस्था मोदी जांच कर रही हैं उन पुलिस अधीक्षक को भी, और इसके साथ साथ ही जो आरोपी पुलिस अधीक्षक बनाए गए हैं उन पर भी संभवतः शायद उनको भी 30 तारीख को उन्हें भी सम्मन किया गया है, उन्हें ही बुलाया गया है। जब तक सारे मामले की जांच नहीं होती, जब तक सारे मामले की investigation होकर के, जांच होकर के सामने नहीं आता, तब तक रोज़ खासकर खाकी पर सवालिया निशान रहेंगे। और सवालिया निशान इसलिए रहेंगे क्योंकि आरोप खाकी पर लगाने वाली भी खाकी है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आला अधिकारियों पर अगर छोटे कर्मचारी जब आरोप लगाते हैं तो फिर वहाँ जिज्ञासा ज़्यादा बढ़ जाती है। इस सारे मामले को लेकर के मैंने आपको बताया था कि अब बड़े नेता धीरे धीरे मैदान में आने लगे हैं। नायब सिंह सैनी कुरुक्षेत्र में थे, अपने विधानसभा क्षेत्र में लाडवा में। उनसे आज पूछा गया तो उन्होंने कहा कि सारे मामले की investigation हो रही है और जांच के आधार पर कार्रवाई होगी, अगर कोई दोषी होगा तो बख्शा नहीं जाएगा। हुआ भी यही करता है, क्योंकि मुख्यमंत्री हों चाहे वो ब्यूरोक्रेट्स बड़े हों, कोई भी जब तक investigation नहीं हो जाती किसी को भी दोषी या दोष मुक्त नहीं कहा जा सकता।
और सबसे बड़ी बात यह कि ये सारा मामला सोशल मीडिया पर चल रहा है। सबसे प्रमुख बात जो है, इस सारे घटनाक्रम की अगर ये वाकई घटनाक्रम है और इतना बड़ा घटनाक्रम है तो इसकी अभी तक कोई शिकायत नहीं है, कोई एफआईआर नहीं है, कोई किसी प्रकार का जो लीगल investigation होती है वो नहीं चल पा रही। सोशल मीडिया पर जो चला उसके लिहाज से जांच अधिकारी जांच कर रही हैं, बयान दर्ज कर रहे हैं। विनेश फोगाट ने इस मामले को लेकर के कह दिया। विनेश फोगाट जो नई नई नेता बनी है, इससे पहले वो पहलवान थी, खिलाड़ी रही हैं और जो पहलवानों का आंदोलन था उसके अंदर उनकी अग्रणी भूमिका थी। विनेश फोगाट ने इस पर तंज कसा है। विनेश फोगाट कहती हैं कि जब वो कुश्ती में थी, पहलवानी में थी, तो खेल में वहाँ पर जो खेल के अधिकारी दुर्व्यवहार और महिला खिलाड़ियों के साथ में उत्पीड़न का काम करते हैं, और अगर यही बात खाकी में है यानी कि पुलिस में, और विनेश फोगाट ने तो यहाँ तक कह दिया कि फिर इनको दबाया जाता है। खैर, अगर इस प्रकार की बात है तो ये लोकतंत्र के लिए अच्छा तो नहीं होता, लेकिन ऐसी उम्मीद भी नहीं की जा सकती कि इतने बड़े मामले को कोई यूं दबा ले। इंतजार किया जाना चाहिए पुलिस की investigation का, जो जांच चल रही है। अगर वाकई कोई पीड़िता है जो सच है अगर बिल्कुल, तो उनको फिर सामने भी आना चाहिए। ये सोशल मीडिया पर लुका छुपी के खेल से भी बात नहीं बनती। इसके अंदर दोस्तों महत्वपूर्ण बात एक और भी है कि जो आरोपी पुलिस अधीक्षक बनाए गए हैं, जिन पर आरोप लग रहे हैं, बहुत बड़ा आरोप है, और उन्होंने खुद आगे बढ़ के भी ये भी कहा कि इस सारे मामले की जांच करवाई जाए। मैंने खुद डीजीपी को लिखा है, उन पुलिस अधीक्षक महोदय का कहना है। इस लिहाज से देखें तो ये सारा मामला अभी तो पेचीदा बनता जा रहा है। इस सारे मामले के पीछे जब तक पूरी investigation नहीं हो जाती और या फिर जो पीड़ित है, शिकायत करता है, वो सामने आकर के अपनी बात नहीं रखते, तब तक तो ये मामला उलझा रहेगा मकड़ जाल की तरह। आने वाले दिनों में इस सारे घटनाक्रम से पर्दा उठेगा तो सच्चाई सामने आएगी, लेकिन तब तक इसका केवल इंतजार करता है। वैसे आपको क्या लगता है कि सारे घटनाक्रम के पीछे क्या कोई साजिश है, षड्यंत्र है और या फिर हकीकत? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ देख Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।